हे गाईज, वेलकम बैक टो सेंजर टैक, आज हम डिसकस करने वाले हैं Realme X50 Pro के बारे में, तो यह स्मार्टफोन के बारे में आपको बता दो कि यह Realme X50 का सक्सेसर है, Realme X50 जो चाइना में लाँच हुआ था, जो बनाया गया था, Redmi K30 को टक्कर देने, तो Realme X50 Pro किसको टक्कर देने के लिए, मार्केट में Realme ने उठता रहा है, तो यह सीधा सीधा टक्कर देगा, शाओमी के MI10 Pro को, अब शाओमी का MI10 Pro आता है, Snapdragon 865 के साथ, जो कॉलकम का लेट टेस्ट लाँच किया गया चिपसेट है, तो Realme X50 Pro भी सेम, Snapdragon 865 चिपसेट के साथ आएगा, और धेर सारे नए-ने फीचर्स हमें देखने मिलेंगे, बता दू कि one of the cheapest 5G फोन होने वाला है, जिसमें हमें Snapdragon 865 चिपसेट देखने मिलेगा, और बहुती इंट्रेस्टिंग स्मार्टफोन होने वाला है, Realme ने अब तक जितने भी बनाये उन में से सबसे इंट्रेस्टिंग स्मार्टफ ये फोन हमें अविलेबल होगा, तो बिना किसी देरी के, लेट्स स्टार्ट डफ वीडियो अब सुनने में ये आच चुका है कि एक फ्लेक्शिप स्मार्टफोन होगा, अब अगर ये एक फ्लेक्शिप स्मार्टफोन है, तो इसकी बिल्ड कॉलिटी की बात करो, डिजाइन की बात करो, कलर्स की बात करो, या ब्रैंड की बात करो, सब कुछ फ्लेक्शिप लेवल का तो यह flagship level phone है, सबसे पहले बात करें तो इसकी design की, तो design की बात करो तो dual control camera देखने मिलने वाला है, with curve display, हमें waterfall display देखने निमिलेगा, यह curve display waterfall display जैसा ही होगा, but waterfall display नहीं होगा, तो अब display की बात करी रहे, तो आ जाते है सबसे पहले display पे, तो हमें AMOLED display देखने मिल जाएगा, जो screen होगी वो 6.4 से 6.5 इंच के screen तक आ सकता है, with support of AMOLED display, हमें 90Hz refresh rate तक, जो display का support है, वो देखने मिलेगा, यह आजकल की जो नएने smart phones आ रहे, सब में mandatory हो गया है, compulsory हो गया है, कि हर phone 90Hz से 120Hz का refresh rate अपने smart phones में दे ही रहे, चाहे बात कर ले, POCO X2 की जो recently launch वहा, चाहे बात क या फिर अभी जो launch वने वाला है, पास जिन्दों में 25 February को Realme X50 Pro, तो हर phone में हमें higher refresh rate देखने मिल रहे है, अभी next बात कर लेते हैं, चिपसेट की और चिपसेट के खासियत की, तो जो Snapdragon 865 जो हाली में launch हुआ है, इसकी खासियत बता दू कि UFS 3.0 सपोर्ट करेगा, storage की बात क Snapdragon 865 के तो ये clock करेगा 2.84 GHz की स्पीड पे, अब तक का फास्टेस चिपसेट है जो कॉलकॉम ने बनाया है, तो लेटेस चिपसेट है तो फास्टेस हो गाई, और काफी अच्छे अच्छे, हाई एक्स्टेंड कर दिये, इसने क्वालिटी को जैसे की, ये वन टू अंड्रे 8GB तक maximum RAM देखने मिलेगी, 8GB का variant भी हमें Realme X50 Pro में देखने मिल सकता है, और 128 और 256 GB तक की स्टोरेज Realme X50 Pro हमें प्रोवाइड करेगा, जो काफी बढ़िया है, और mandatory है, इस flagship लेवल तक के फोन में, नेक्स बात कर लेते हैं, इस फोन के चार्जिंग की और बैटरी बैकप की तो बैटरी बैकप की बात को, तो 4500 से 4700 में इस तक की बैटरी हमें मिल सकते है, Realme X50 Pro से, यह confirm नंबर है, इसी रेंज में यह बैटरी बैकप हमें मिलने वाला है, अगर बात करो चार्जिंग की, तो यह confirm है कि 65 Watt की फास चार्जिंग हमें देखने मिलेगी, जो 24 में इतना आपका फोन, फुली चार्ज कर देगी, जो काफी बढ़िया है, और काफी इनोवेटिव है, Realme ने अब तक इतना फास चार्जर वाला स्मार्टफोन कभी हमें दिया नहीं है, तो यह पहला फोन होगा, जो इतनी फास चार्जिंग को सपोर्ट करेगा, तो यह खास बात है Real अब इतने सारे फीचर्स दे रहा तो इसकी प्राइसिंग क्या होगी, यह भी बहुत चानने लाइक बात है, तो इसकी जो प्राइसिंग होगी, वो बताई जा रहे है कि 15,000 से स्टार्ट होगी, जो शाओ में हमाई 10 प्रोखी भी है, जो सेम बजट और सेम प्राइस में, औ और अगर मैं कहूँ बैटर फीचर्स तो इसका मैंने एक कमपेज़न वीडियो बना दिया है, जो मेरे चैनल पर अवेलेबल है, आप उससे देख सकते हैं कि आपको शामी MI10 प्रोख रिजना चाहिए, या रियल्मी X50 प्रोख रिजना चाहिए, दोनों फोन काफी क्लोज है और एक दूसरे को काफी टक कर देंगे, हाँ उस वीडियो मैंने एक गलती कर दिये कि जो इसकी प्राइजिंग है, वो थोरी कम बता दिये, बड़ जो रियल प्राइजिंग है, वो अभी हमाया सामने आ चुकी है, तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मैं बनाते हैं तब स टेकनोजी वीडियोज हर रोज, अगर ऐसे वीडियोज आपको रोज देखने हैं, चैनल को सब्स्राइब कर देना, वीडियो पसेंदा है, तो लाइक और शेयर कर देना, मैं मिलता हूं नेक्ष्टर में, तिल देन, बब बाई!